Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूँ। आइए आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे Indian council of agricultural research. वर्तमान में आपका जो पाठ्यक्रम बना है वो फिफ्थ डीन कमेटी से बना है। पिछला सिक्स डीन कमेटी जैसे लागू होगी उसमें कुछ सब्जेक्ट हट जाएंगे, कुछ सब्जेक्ट ऐड हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद फिर इसने आईसीआर ने देखेंगे, आईसीआर ने एक बहुत बड़ा गेम प्ले कर दिया है और जो कि agriculture छात्रों के लिए बहुत ही बेहतर है, बहुत शानदार ऑफर है ये। और अगर agriculture वाले स्टूडेंट अगर इस चीज़ को बढ़ा देते हैं तो दुनिया में कोई भी agriculture छात्रों के आगे नहीं टिक सकता। अगर ये चीज़ स्टूडेंट agriculture वाले भी अगर इस चीज़ को अपनाते हैं तो देखिए, आइए इसके लिए आप इस चीज़ को थोड़ा सा देखिए। कृषि शिक्षा में बड़े बदलाव, मैं इसे पढ़ेंगे स्नातक के विद्यार्थी, आईसीआर ने दी अनुमति, छात्रों को रोजगार से जोड़ा जाएगा। अब आपको ये नहीं कि agriculture कर लिए कि चलिए कोई बात नहीं है, हम agriculture पढ़ने के बाद गवर्नमेंट जॉब ही करेंगे। हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो बिजनेस पर्पज से करते हैं। अब जैसे हमारा ये एक दो जूनियर हैं जो एबीएम कर रहे हैं, एबीएम करने के बाद वो सेल्फ बिजनेस करेंगे, ठीक है। और कुछ एमएससी किए हैं तो एमएससी करके अपना एक प्लांट डाल दिए, स्वयं का स्व रोजगार कर रहे हैं। कब तक बैठ के agriculture का वैकेंसी, लेकिन हालांकि वैकेंसी हर तक देखने के लिए हर वर्ष आती है। तो इसमें देखें, नई दिल्ली भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीआर ने कृषि शिक्षा में बड़े बदलाव किए हैं। इसके अनुसार अब कृषि विश्वविद्यालयों में बीएससी agriculture के विद्यार्थी, बीएससी agriculture के विद्यार्थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी AI, artificial intelligence, AI, machine learning, AI तथा मशीन लर्निंग और रोबोटिक्स भी पढ़ेंगे। तीन सब्जेक्ट एआई और मशीन लर्निंग और रोबोटिक्स, तीन सब्जेक्ट आपका ऐड हो रहा है एक्स्ट्रा और मैंडेटरी के रूप में हो रहा है। यही नहीं, सामान्य कोर्स की तरह मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का प्रावधान कृषि विश्वविद्यालयों में भी लागू होगा। अब इसमें मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का मतलब क्या है? जैसे मान लीजिए सीएस यूनिवर्सिटी में आपने एडमिशन ले लिया या आईआरआई में आपने एडमिशन ले लिया, ठीक, अब आईआरएम फ़र्स्ट सेमेस्टर में आप नहीं पढ़ पा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहे, काफ़ी दिक्कत आ रही है, तो अगर सीएसए यूनिवर्सिटी में आपके कैटेगरी की सेम वही सीटें खाली होगी तो वो फ़र्स्ट ईयर आपने आईआरआई करा, सेकेंड ईयर आप सीएसए से कर सकते हैं, लेकिन हालाँकि अभी लागू नहीं हुआ। ठीक है, ये चीज़ आपका एग्जिट का प्रावधान कृषि विश्वविद्यालयों में भी लागू होगा। ठीक है, विद्यार्थी एक संस्थान से सीधे देखिए यहाँ पे कह रहा है एक संस्थान, यानी जो अभी हमने बताया आईआरआई से लेकर दूसरे संस्थान सीएसए यूनिवर्सिटी में ट्रांसफर भी ले सकेंगे। जैसे मान लीजिए आपको बांदा यूनिवर्सिटी में आपको सीट मिल गई, आपको चाहिए सीएसए यूनिवर्सिटी, तो आप वहाँ से बांदा से अगर सीट खाली होगी तो उसके लिए ट्रांसफर ले सकते हैं। ठीक है, डिग्री का प्रारूप बदल दिया गया है, डिग्री का जो प्रारूप है वो भी बदल दिया गया है। आईसीआर के विशेषज्ञों ने कृषि की पढ़ाई करने वाले छात्रों को रोजगार और स्वरोजगार से जोड़ने के लिए कई नए कदम उठाए हैं। आईसीआर की छठी dean committee, six dean committee अभी जस्ट आने वाली है। सिक्स डीन कमेटी अभी वर्तमान में फिफ्थ डीन कमेटी चल रही है, इसकी मंजूरी दे दी है। कृषि मंत्रालय ने मंजूरी, कृषि मंत्रालय से मंजूरी मिलते ही इसी सत्र में लागू कर दिया जाएगा। जैसे आपका कृषि मंत्रालय से आपका वेरीफाई अप्रूव्ड हो जाएगा, तुरंत इसको लागू कर दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इस चीज को पढ़िएगा। ठीक है, डिग्री का प्रारूप बदल करके एंट्री मल्टीपल में इसमें कर देंगे और मल्टीपल एंट्री और एग्जिट पॉलिसी को लागू किया गया। स्नातक प्रथम वर्ष के बाद अगर कोई भी छात्र पढ़ाई छोड़ता है तो उसे 10 हफ्ते का इंटर्नशिप करना होगा, 10 सप्ताह का इंटर्नशिप करना होगा। इसके बाद संबंधित विषय में अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अब देखिए इसमें स्नातक का प्रथम वर्ष करने के बाद अगर कोई पढ़ाई छोड़ता है, कोई बात नहीं, फर्स्ट ईयर पढ़ने के बाद हमारा मन नहीं है, तो दस सत्ते सत्तर दिन, यानी दो से सवा दो महीना, ठीक है, इंटर्नशिप इसका कर लेगा। अब इंटर्नशिप करने के लिए agriculture वाले स्टूडेंट को दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, अब उसे संबंधित अंडर ग्रेजुएट में सर्टिफिकेट मिल जाएगा। द्वितीय वर्ष के बाद अगर कोई छात्र पढ़ाई छोड़ता है तो वह भी दस हफ्ते के बाद इंटर्नशिप करके यूजी डिप्लोमा हासिल कर लेगा। ले भैया, अभी एक, एक वर्ष की बात चल रही थी, अब दो वर्ष की बात हो गई। दो वर्ष के बाद अगर आप पढ़ाई छोड़ते हैं तो दस हफ्ते का इंटर्नशिप करके आपको यूजी का डिप्लोमा मिल जाएगा, डिप्लोमा कहीं न कहीं काम दे देगा। लेकिन आप लोग ऐसा ना करिएगा। देखिए, डॉक्टर अग्रवाल ने बताया कृषि शिक्षा को आधुनिक तकनीकी से जोड़ने का फैसला लिया गया है। इसके अनुसार agriculture, horticulture, forestry, fisheries, agriculture engineering, community science, food nutrition and dietetics, food technology, natural farming स्नातक करने वाले छात्र छात्राओं को अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग भी पढ़ाया जाएगा। ये यानी अब इसमें कुछ बड़ा कदम उठाने वाले हैं आईसीआर, इस पे बहुत बड़ा कदम उठाने वाले हैं। अब इसमें यहाँ पर देखिए, आईसीआर के डिप्टी डायरेक्टर जनरल कृषि शिक्षा डॉक्टर आरसी अग्रवाल ने बताया कि विद्यार्थियों को रोजगार के साथ साथ उद्यमिता से भी जोड़ा जाएगा। मतलब आप डिग्री तो ले रहे हैं, लेकिन आप डिग्री की अपनी वैल्यू नहीं समझते हैं। आपकी जो डिग्री है वो डिग्री नहीं, डिग्री प्लस टेक्नोलॉजी है।
डिग्री प्लस डिप्लोमा है। इस चीज़ को देखिएगा, जैसे कि मान लीजिए बीएससी आपने बायोस करेंगे तो सिर्फ वो डिग्री है, और आप जो लिखते हैं BSc honours agriculture, BSc honours agriculture degree plus technical degree, दो डिग्री हैं आपके, ठीक है। इसके लिए छात्रों को कम्युनिकेशन स्किल में सुधार लाया जाएगा और उन्हें इनोवेशन और टेक्नोलॉजी से जोड़ा जाएगा। विद्यार्थी खुद से प्रोजेक्ट तैयार करेंगे, उसे आईसीआर की तरफ से मदद भी दी जाएगी। अब आईसीआर से फंडिंग भी मिलेगी आपको। ये मदद का मतलब ये होता है कि आईसीआर का फेलोशिप भी आपको मिलेगा। संस्थान से एक दूसरे शिक्षण संस्थान में ट्रांसफर भी ले सकेंगे। चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है। इसके लिए बहुत बहुत बेहतर गुड न्यूज़ आया है। ऐसे न्यूज़ पाने के लिए आप हमें सब्सक्राइब किए रहिएगा। और इसमें मैं चाहूँगा कि आप जो भी स्टूडेंट हैं, अभी से फर्स्ट ईयर आप क्वालिफाई करने के बाद सेकेंड ईयर में आपको प्रिपेयर करने के लिए मैं सोचा हूँ, उस पर विशेष रूप से काम करेंगे हम और हमारे प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी की टीम, आईआरआई से लेकर आपको C S university, B H U Pantnagar और मणिपुर इम्फाल वाली यूनिवर्सिटी, काफ़ी जगहों के प्रोफेशनल हमारी टीम एक जनरेट कर रहे हैं। उस टीम को एक क्लियरफाई करेंगे, जैसे फाइनल हो जाएगी उसके बाद हम आपके सामने प्रोड्यूस करेंगे उनको और आपको एक बेहतर तकनीकी सिखाने की कोशिश करेंगे और अब उसके माध्यम से आपको आगे की तैयारी में बढ़ावा मिलेगी, ठीक है। तो बस यही आपको जानकारी अपडेट करना था। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी आप लोग लाइक और कमेंट्स के माध्यम से अवश्य बताइएगा। अगर आपको बिल्कुल बेहतर लगा तो कमेंट में नो कल्चर विदाउट agriculture अवश्य लिखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।